पुरुश और तम्योग जिसमें भगवान स्वयम के पति कहते है कि मैं अक्षर और अक्षर दोनों के अतीत हूँ उसमें भगवान केते निर्मान मोहा जित्संग दोशा अध्यात्म नित्या विनिवृत्त कामा ध्वन्द्वयर विमुक्ता सुख दुख संपयाई अच्छंत्यमूधा पदम अव्यायंतत् इजु निर्मान होकर रहपाये मृत्यु के पश्चात ऐसी जगह पर पहुचे वह आगे कहते कैसी जगह पर न तद्भासेते सूर्यो न शशांको न पावकर यद गद्वा न निवरतंते तद्धाम परमम अर जुन ऐसी आत्मा उस मेरे धाम तक मेरे चर्णों तक पहुच जाती है जिसे सूर्य पकाशित नहीं कर सकता चंद्रमा नहीं अगनी नहीं जो सूर्य को अपना तेज देती है, संद्रमा को शितलता देती है और बजली में चमक देती है वह मेरा धाम